हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। तो आज के लेक्चर में हम समझने वाले हैं Importance Of Water. तो वाटर की क्या इंपॉर्टेंस होती है हमारे सेल के अंदर। तो ये चैप्टर ही Biomolecules क्या है, तो वाटर भी एक मॉलिक्यूल है, उसका जो एच टू एक मॉलिक्यूल है, तो उसके बारे में इस वाले टॉपिक में हम जानेंगे 1.2 में। तो जो भी हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन दबा दीजिए, जिससे आने वाले तमाम वाटर की प्रॉपर्टीज़ और अगले चैप्टर के नोट्स वगैरह सारे आपको सबसे पहले प्रोवाइडेड किए जा सकें। तो water is the most abundant component in living cell. तो पढ़ के समझाने में इतना मज़ा नहीं आता, आपको क्लियर कट में आप समझाऊँ Importance Of Water. तो बेसिकली वाटर इतना हद से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। हम क्या, अगर आपको पानी ना मिले डेली लाइफ में, क्या आप ज़िंदा रह पाएंगे? नहीं, नहीं रह पाएंगे आप। अगर पानी जो है हमारे, समझ लो कि जो प्लांट्स होते हैं, अगर आप उनको पानी ना दो, ज़िंदा रह पाएंगे? वो मुरझा जाएंगे कुछ दिनों के बाद, अगर आप उसको प्रॉपर वाटर नहीं प्रोवाइड करते, क्योंकि वाटर से ही वो जो है अपनी ग़िज़ा बनाता है। इसकी इम्पोर्टेंस ये है, मतलब वो जो भी ग़िज़ा बनाता है, कुछ भी करता है, बड़ा होता है, तो वो सिर्फ पानी की वजह से होता है। और भी फैक्टर्स हैं कि उसको जो है हम कार्बन डाइऑक्साइड देते हैं, सनलाइट मिलती है, वो भी यूटिलाइज़ करता है, बट वाटर भी उसमें से एक अहम चीज़ या एक अहम रोल अदा करने वाली चीज़ है। ओके, तो अब वहाँ पर अगर हम पढ़ें what is the most important component in cell, हमारी जो सेल होता है, हमारी जो लिविंग सेल होता है, अगर मैं इसको लूँ कि ये हमारे पास एक सेल है हमारे पास, तो उसमें 70 से 90% के तक जो है हमारे पास वाटर होता है सेल में। बाकी जो होता है ना, जितने थर्टी से लेकर टेन परसेंट तक वो होती हैं दूसरी सब्सटेंसेस वगैरह। तो ये जो वाटर होता है 70 से लेकर 90 परसेंट, अब हमें अप्रोक्सीमेट, हमें बिल्कुल जो है एक्यूरेट नहीं पता, तो हमने परसेंटेज लगा ली, अप्रोक्सीमेटली होता है, क्योंकि किस टाइप का सेल है, कौन सा सेल है, तो वो भी डिपेंड करता है चीज़ के ऊपर। तो 70 टू 90 परसेंट का एक रेशो है आपके पास, ठीक है। अब अगर आगे बात करें हम, ये क्या है, हाँ, अगर हम आगे बात करें, it is a medium of life, ये लाइफ का मीडियम है। Almost all reactions of a cell occur in the presence of water. Almost तकरीबन तमाम जो रिएक्शंस होते हैं ना सेल के, पानी के अंदर होते हैं। तो हम पिछले वाले लेक्चर में एक टॉपिक पढ़ के आए थे, हाइड्रोलाइसिस, हाइड्रोलाइसिस लिंकेजेस जो बनती है और कंडेंसेशन का प्रोसेस, तो वो भी पानी की मदद से हो रहा था, पानी का काम हो रहा था। तो हमारे पास जो फोटोसिंथेसिस होती है प्लांट के अंदर, जो फोटोसिंथेसिस भी होती है वो भी इसी से ही होती है। फोटोसिंथेसिस में भी वाटर की प्रेजेंस चाहिए होती है। हमारे पास जो हमें जो है प्रोडक्ट में भी मिलता है, जो ग्लाइकोलाइसिस का जो होता है हमारे पास प्रोडक्ट मिलता है, उसमें भी हमें वाटर मिलता है। तो ऑलमोस्ट तकरीबन जो रिएक्शंस होते हैं वो उस वाटर की प्रेजेंस में होते हैं। मैं ये नहीं कह रहा सारे रिएक्शंस में हमें हमें पानी की ज़रूरत होती है, पानी लाजमी होता है, सारे रिएक्शन की मैं बात नहीं कर रहा। तो ऑलमोस्ट का लफ्ज़ ना याद रखें। तो अब आगे की अगर हम बात करें वो है कि वो रिएक्शंस के नाम बताए गए हैं सच एज हाइड्रोलाइसिस। हाइड्रोलाइसिस पानी को रिक्वायर चाहिए चाहिए होता है हमें। यहाँ पर जो है ये वाला जो चीज़ है ना कंडेंसेशन, कंडेंसेशन में पानी हमें प्रोडक्ट की फॉर्म में मिलता है। कंडेंसेशन में हमें पानी प्रोडक्ट की फॉर्म में मिलता है, ठीक है ना। एच वहाँ से निकला, एच वहाँ से निकला। पुराने लेक्चर में मैंने तुम लोगों को समझाया था कैसे मिलता है। बट हाइड्रोलाइसिस जो होती है हमारे पास, हाइड्रोलाइसिस उसमें हमें एडिशन करना पड़ता है वाटर का, ठीक है ना। कंडेंसेशन और ग्लाइकोलाइसिस में हमें वाटर प्रोडक्ट की फॉर्म में मिलता है, ठीक है ना। अब आगे की अगर हम बात करें तो एक और हमें दिया है फोटोसिंथेसिस के लिए बहुत ज़्यादा रिक्वायर होता है, रॉ मटेरियल होता है। फोटोसिंथेसिस में बहुत ज़्यादा नीड होती है प्लांट्स को, क्या उसकी वाटर की। तो वाटर की ना अलग अलग जो है वेराइटी है, किस हिसाब से वो रोल प्ले करता है, क्योंकि वाटर जो है ना वो हाइड्रोजन के साथ मिलकर एक पोलर मालिक्यूल बनाता है। वाटर जो है एक पोलर मालिक्यूल है, तो इसकी जो है कैरेक्टरिस्टिक सबसे अलग है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है। अब समझ लो, the ability of water to play its wide variety of roles and the reasons for its importance in biological system. जो वाटर होती है वो इतने टाइप के रोल्स जो है प्ले करता है, एंड वो भी बायोलॉजिकल सिस्टम मतलब हमारे सेल के लिए। तो इसका इतना क्यों होना है, मतलब वाटर ही क्यों है इतना एबल, तो उसकी केमिस्ट्री थोड़ी अनोखी है, अजीब है थोड़ी, यानी स्पेशल टाइप की जो है ना उसकी वाटर का जो मालिक्यूल होता है एच टू ओ, तो उसकी जो केमिस्ट्री है ना थोड़ी स्पेशल टाइप की है। तो सो डेट उसकी केमिस्ट्री को हम जानेंगे इस वाले टॉपिक में, तो हमको पता चलेगा क्यों भाई ऐसा क्यों होता है। तो अब एच टू ओ वाटर का जो केमिकल फार्मूला और जो है हमारे पास मॉलिक्यूलर फार्मूला दोनों एच टू ही होता है, ये याद रखो। केमिकल फार्मूला क्या है वाटर का, केमिकल एंड मॉलिक्यूलर दोनों एच टू ओ ही है, ठीक है, ये याद रखना। हमारे पास दो एच हैं और एक ऑक्सीजन है, मतलब ये कि एक ऑक्सीजन का एटम दो हाइड्रोजन के एटम के साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है, H two O. Water is a polar molecule, water जो है पोलर मालिक्यूल है। अब देखो पोलर मालिक्यूल, अब वो तो यार आगे मैं डीपली समझेंगे वाटर पोलर मालिक्यूल है, मतलब ये कि वाटर का जो मालिक्यूल होता है ना एच टू ओ, देख लो ऐसे हमारे पास वाटर का एच और समझ लो ऐसे ओ ओ, तो यहाँ पर थोड़ा ना समझ लो सिग्मा एक चार्ज होता है और यहाँ पर थोड़ा आ, मैं आपको कहूँ यहाँ पर थोड़ा पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, यहाँ पर नेगेटिव, क्योंकि वाटर जो है उन इलेक्ट्रॉन के पेयर्स को यहाँ से खींच लेता है, तो इस साइड नेगेटिव हो जाता है और साइड पॉजिटिव रह जाता है, यहाँ पर क्यों दूर हो जाता है। तो इस पोलर मालिक्यूल होता है, मतलब वाटर जो है यानी उसमें ना पोलर से कहते हैं कुछ ना कुछ चार्ज होता है वाटर के पास, बिल्कुल पार्शियल चार्ज होता है। ये देख लो यहाँ पर पार्शियल पर पॉजिटिव, यहाँ पर पार्शियल पर नेगेटिव, यहाँ पर पॉजिटिव है, तो इसको कहते हैं पोलर चार्ज। तो तुमने जो है नाइन्थ मैट्रिक अच्छे से क्लियर की होगी तो तुमको मुझे समझाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। It means that it is a partial negative charge इसको शो करते हैं, ये जो है ना सिग्मा होता है, सिग्मा नेगेटिव ऑक्सीजन के ऊपर होता है and partial positive on hydrogen. Separation of electronic charges का डायपोल। तो वहाँ पर एक फोर्स एक्ट करती है डायपोल, डायपोल फोर्स, ठीक है ना, ये भी तुमने समझी होगी। लेकिन आगे जो है इसकी पूरी कैरेक्टरिस्टिक्स है, वहाँ पर मैं तुम लोगों को समझाऊंगा, तो अभी समझने की तुम लोगों को ज़रूरत नहीं है, ये इंट्रोडक्शन है। Which give the molecule very important properties. तो ये जो होती है ना पोलर मालिक्यूल, तो ये पोलरिटी जो है इसको स्पेशल टाइप की जो है कैरेक्टरिस्टिक देती है प्रॉपर्टीज़। तो एक होती है high polarity, formation of HydrogenBond, cohesion adhesion, high specific heat, heat of height of vaporization, hydrophobic exclusion, ionization and low density of ice. These properties make it best solvent and cradle of life. तो इसको बेस्ट सॉल्वेंट करता है, क्योंकि सॉल्वेंट मतलब हर चीज़ इसमें डिज़ोल्व हो हो जाती है। तो मतलब अगर तुम पानी के अंदर क्या डालो, हर चीज़ डिज़ोल्व नहीं होती। अगर तुमको यार ऑयल डालेंगे हम, तेल जो है ना डालेंगे, वो तो डिज़ोल्व नहीं होता। तकरीबन चीज़ें जो होती है डिज़ोल्व हो जाती हैं, जैसे एन एल सी एल ले लो ये वगैरह कुछ मालिक्यूल, तो वो डिज़ोल्व हो जाते हैं और लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आगे हम सर इसकी जो है प्रॉपर्टीज़ को समझेंगे समझेंगे क्या क्या इसकी जो है मालिकुलर लेवल पर कौन से स्ट्रक्चर की वजह से क्या प्रॉपर्टी शो हो रही है, ठीक है। तो बाय बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। आज के टॉपिक में हम पढ़ेंगे HydrogenBond के बारे में, ठीक है। कल हमने बेसिक कॉन्सेप्ट जाना था कि वाटर की इंपॉर्टेंस क्या होती है और कितने परसेंट हमारे जो सेल के अंदर पानी होता है एंड वहाँ पर क्यों ऐसे जो है चेंजेस आते हैं। एक बेसिक यानी इंट्रोडक्शन लिया था, बट डिटेल में और डीप में इन फोर्सेस के बारे में, इन प्रॉपर्टीज़ के बारे में एक एक करके इनको जानेंगे। सबसे पहली प्रॉपर्टी आ जाती है HydrogenBond की, जिसमें CohesionAndAdhesion होती है प्रॉपर्टी, और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है ये प्रॉपर्टी। तो HydrogenBond तो समझ लो it is an intermolecular force of attraction found between two molecule, one of each contain partially. तो मैं तुम्हें समझाता हूँ, हमारे पास एक ऐसा मॉलिक्यूल है हमारे पास वाटर का, ठीक है, ये हमारे पास वाटर का मॉलिक्यूल है, ये देख लो इधर। अब देखो ये हमारे पास एक वाटर का मॉलिक्यूल है, ठीक है, एच टू ओ। तो यहाँ पर ऑक्सीजन है, यहाँ पर दो हाइड्रोजन के एटम इसके साथ इस अलाइनमेंट में क्या बॉन्डेड हैं। अब ऑक्सीजन जो एक एटम है वो उसकी जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो ज़्यादा है। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हमने पढ़ा था ability to attract the shared pair of electron, ठीक है। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी समझ लो ताकतवर है, ऑक्सीजन ज़्यादा ताकतवर है। अब तुम देख रहे हो कोई अगर कमज़ोर बंदा हो और उसके पास समझ लो दस रुपये हों और एक नया बंदा आ जाए और वो ज़्यादा ताकतवर हो उसके साथ बैठा है, तो अब ताकतवर वाला बंदा उससे दस रुपये आराम से छीन सकता है। वो करेगा क्या, वो बेचारा फ़कीर, लकीर का फ़कीर जिसके पास कुछ है ही नहीं, वो गरीब, साईं साईं तू ये भी ले ले। अब हाइड्रोजन वही उसके साथ सीन हो रखा है। तो ऑक्सीजन ने इलेक्ट्रॉन को खींच लिया, अपनी तरफ कर लिया, ये नहीं पूरा खींच लिया, थोड़ा अपनी तरफ ज़्यादा खींचा है। तो अब वो ऑक्सीजन ने खींचा तो ऑक्सीजन के ऊपर डेल्टा जो अपना सिग्मा नेगेटिव चार्ज आया, ठीक है, सिग्मा नेगेटिव चार्ज आया, थोड़ा पार्शियल नेगेटिव चार्ज आ गया। और जब से हाइड्रोजन से वो इलेक्ट्रॉन के पेयर दूर हो गए तो यहाँ पर इस साइड थोड़ा पॉजिटिव पार्शियल पॉजिटिव चार्ज यहाँ पर आया, थोड़ा पार्शियल वहाँ। क्यों आया? क्योंकि इलेक्ट्रॉन के पेयर वहाँ से थोड़े यानी उससे दूर हो गए, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़े पॉजिटिव चार्ज है, जब एक और मालिक्यूल वाटर का ऐसे हाइड्रोजन अब क्या अट्रैक्ट करेगा, वाटर के बहुत सारे मालिक्यूल होते हैं कंपाउंड में, तो ये नेगेटिव चार्ज को, नेगेटिव वाले चार्ज को अपोजिट चार्ज को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, ठीक है, और ये वाला पॉजिटिव चार्ज को अट्रैक्ट करेगा। तो अब देख लो यहाँ पर जूम इन करूँ मैं, ये देखो यहाँ पर हमारे पास ये वाटर का मॉलिक्यूल है, तो नेगेटिव चार्ज ने यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज को अट्रैक्ट किया, ठीक है, और यहाँ पर नेगेटिव था इसने पॉजिटिव को चार्ज को अट्रैक्ट किया, यहाँ पर नेगेटिव था पॉजिटिव को, ठीक है, ऑक्सीजन ने उस हाइड्रोजन को अट्रैक्ट किया, हाइड्रोजन ने उस ऑक्सीजन के एटम को अट्रैक्ट किया। तो इससे इसके सीक्वेंस क्या एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं, तो यह एक इसको कहते हैं HydrogenBond, ठीक है। अब देखो तुम समझो, it is an intermolecular force, ये एक इंटरमोलिकुलर फोर्स है। अब attraction from between two molecule one of which contain partial positive charge, तो एक के पास पॉजिटिव चार्ज है और दूसरे के पास पार्शियल नेगेटिव चार्ज है, तो वहाँ पर आपको अट्रैक्शन मिलेगी, ठीक है। These charges attract two molecule, ये जो चार्जेस हैं मॉलिक्यूल्स को अट्रैक्ट करते हैं, दो मॉलिक्यूल्स को। This force of attraction due to, तो जहाँ पर अनलाइक चार्जेस हैं तो इसकी वजह से ये अट्रैक्शन होती है, that is called HydrogenBond. तो इसकी वजह से हमें दो प्रॉपर्टीज़ नज़र आती हैं, दो प्रॉपर्टीज़ हमें मिलती हैं, दो नहीं तीन मिलती हैं। सरफेस टेंशन भी मिलती है हमें, बट यहाँ पर दो लिखी हुई हैं, ठीक है। CohesionAndAdhesionClass11Biology, तो कोहेजन क्या होती है? कोहेजन ये होती है कि सिमिलर टाइप के मॉलिक्यूल्स के दरमियान, सिमिलर टाइप के मॉलिक्यूल लिख लो नोट में, सिमिलर टाइप के मॉलिक्यूल, टाइप के मॉलिक्यूल्स के दरमियान फोर्स, दरमियान अट्रैक्शन, ठीक है। सिमिलर टाइप के मॉलिक्यूल कैसे, जैसे मैंने आपको एक्सप्लेन किया HydrogenBond, एच टू ओ ने दूसरे एच टू ओ को अट्रैक्ट किया, फिर उसने किसी और को एच टू ओ को अट्रैक्ट किया, तो ये जो है कोहेजन वाटर के खुद के मॉलिक्यूल्स के दरमियान मौजूद होती है, ठीक है। वाटर के खुद के एक दूसरे मॉलिक्यूल्स के साथ अट्रैक्शन होती है। अब बुक में तुम पढ़ो क्या लिखा हुआ है, the attractive force between similar molecules is called cohesive force. Similar molecules के दरमियान, और वो सिमिलर मॉलिक्यूल्स के दरमियान कैसे हुई फोर्स, देख लो, पार्शियल पॉजिटिव, पार्शियल पॉजिटिव ने उसको अट्रैक्ट किया, उसने उसको, अनलाइक चार्जेस ने एक दूसरे को अट्रैक्ट किया, सो डेट ये फोर्स फॉर्म हुई, ठीक है। अब देखो तुम आगे, Due to polar nature of water, nature water molecule attract each other. इसकी पोलरिटी की वजह से, पोलर मालिक्यूल है ना वाटर, तो इसकी वजह से ये नेचर हमें शो होती है characteristic. HydrogenBonds long chain होते हैं, which help it in flowing freely. तो अब एक दूसरे को वो अट्रैक्ट करते रहते हैं और ये फ्लोइंग में हेल्प करता है। तो इसकी मैं समझाऊंगा आपको एग्जांपल कि वो जो है प्लांट्स के अंदर ये इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है HydrogenBond, ये जो दो प्रॉपर्टी हैं पूरी फोटोसिंथेसिस यानी समझ लो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसकी वजह से स्टोमेटा का ट्रांसपायरेशन पुल बनता है, वाटर आता है, पूरा आपको मैं समझाता हूँ। पहले कोहेजन और एडिशन के बारे में बेसिक कॉन्सेप्ट जान लो तुम लोग। अब देखो तुम लोग, कोहेजन ये होता है सिमिलर फोर्सेस के दरमियान एक फोर्स का होना, एंड वो फोर्स कौन सी, अट्रैक्टिव फोर्स, सिमिलर मॉलिक्यूल के दरमियान अट्रैक्टिव फोर्स का होना। अब एडिसिव फोर्स होती है, फॉर सपोज तुम एक खुद का ही जो है एक्सपेरिमेंट कर लो, तुम हाथ में अपने पानी ले लो, हाथ में पानी का ले लो, हाथ भर लो पानी से और उसको उल्टा कर दो, हाथ को, हाथ में पानी लेके हाथ को उल्टा कर दो, पानी ज़मीन पर गिर जाएगा। तो ज़मीन पर गिरेगा क्या वो पूरा पानी गिरेगा? क्या उसमें से पूरा पानी गिरेगा भाई? नहीं, कुछ आपके हाथ में चिपक जाएगा। फॉर सपोज एक गिलास पानी का ले लो, एक घूंट ले लिया पानी का, तो उसमें से जो है आपने उल्टा कर दिया गिलास को, पानी गिर गया, क्या उसमें से पूरा पानी गिरेगा? आप देख चंद ड्रॉप पानी के जो होंगे उसकी सरफेस के साथ चिपके हुए होंगे, आप देखना। तो वो उस प्रॉपर्टी को कहते हैं एडिशन। एडिशन कहते हैं अनलाइक मटेरियल डिसिमिलर मालिक्यूल के दरमियान अट्रैक्शन। वो गिलास चीज़ का है, स्टील का है, कॉपर का है, फॉर सपोज कॉपर का है, मुझे नहीं पता स्टील का है या हमारे पास शीशे का है, स्टील सॉरी ऐसे नहीं लिखेंगे स्टील को, तो स्टील का है, किसी भी चीज़ का है, तो स्टील कॉपर वो अलग टाइप के क्या मालिक्यूल्स हैं और ये वाटर एच टू ओ अलग टाइप का। तो इन दोनों के दरमियान एक अट्रैक्शन हुई, हमारे हाथ के दरमियान और वाटर के दरमियान अट्रैक्शन हुई और कुछ चंद बूंदें वहाँ से चिपकी हुई रह गई, ठीक है। तो इसको कहते हैं adhesion. The attraction between two unlike molecules, two dissimilar, uh, sorry, two unlike molecules नहीं, two dissimilar molecules. तो the attractive force between dissimilar molecules is called adhesive force of attraction. Due to polar nature, water molecule attracts each other charged molecules and attached with them. तो वाटर की इस पोलर नेचर की वजह से ही तो ये काम होता है। It can hold the water molecules in the form of vessels and prevent them from backward flow. अब ये जो है हमारे पास बैकवर्ड फ्लो से भी बचाता है और हमारे पास एग्जाम्पल दी हुई है वो है जो है जाइलम के अंदर, ठीक है। जाइलम की एक एग्जाम्पल दी हुई है, वो मैं तुम्हें समझाता हूँ।
अब देख लो, तुम्हें क्या, तुम लोगों ने ट्रांसपायरेशन पुल पढ़ा है? कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना क्या तुम लोगों ने ट्रांसपायरेशन पढ़ी है। क्लास टेन में तो तुमने पढ़ी होगी, मुझे यकीन है। तुमने चैप्टर नंबर टू के अंदर ट्रांसपायरेशन एंड कोटेशन पढ़ी होगी, वहाँ पर तुमने ट्रांसपायरेशन पुल पढ़ा है। ट्रांसपायरेशन पुल डिटेल में पढ़ा है, ट्रांसपायरेशन कैसे होती है, पुल कैसे होता है, उसका क्या क्या चीज़ें अफेक्ट करती हैं। तो ट्रांसपायरेशन पुल के अंदर ये सीन होता है कि अगर आपके पास ये हमारे पास एक लीव है, लीव है, अगर तुम्हारे पास ये तुम्हारे पास ये लीव है, तो अब इसमें से जो है वाटर जो है अंदर ही गैसेस की फॉर्म में कन्वर्ट होता रहता है। वाटर जो है वो वेपर्स की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है लीव के अंदर ही, लीव के अंदर ही कन्वर्ट हो जाता है, किसमें, वेपर्स की फॉर्म में एच टू ओ कन्वर्ट हो जाता है। तो अब यहाँ पर हमारे पास स्टोमेटा होते हैं, तो स्टोमेटा में से जब यहाँ से ऐसी हवा निकलती है, लीव के बाहर से हवा चलती है, तो यहाँ पर हवा में भी तो एच टू ओ की होते हैं ना यार, वाटर वेपर्स के फॉर्म में होते हैं ना। तो हवा लगी तो यहाँ से जो एच टू ओ प्रेजेंट था वेपर की फॉर्म में वो आगे बढ़ा, आगे बढ़ा तो ये वेपर्स यहाँ से निकल गए और इसके नतीजे में हमारी कार्बन डाइऑक्साइड अंदर चली गई, ठीक है ना। तो कहा जाता है तीन सौ चार, तीन सौ चार सौ के जो है वेपर्स जब बाहर निकलते तभी एक मालिक्यूल जाता है कार्बन डाइऑक्साइड का। कहीं कहीं पर अलग होते हैं, वहाँ पर तुम्हारे कौन से टाइप का सेल है, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हैं, उसको डिटेलिंग में मत जाओ। तो अब देखो यहाँ से हवा लगी, यहाँ से एच टू ओ के मालिक्यूल्स हटे, अंदर वेपर्स के जो है मालिक्यूल्स थे, एच टू ओ था वेपर की फॉर्म में, वो ऐसे निकल गया और इसके नतीजे कार्बन डाइऑक्साइड अंदर गई। तो जब ये वेपर निकला तो यहाँ से हमारे पास जाइलम अटैच होता है, हमारे पास ये लीव का जाइलम की नाली समझ लो आ रही होती है। तो वेपर निकला यहाँ से हमारे पास, तो एक पुल जनरेट हुआ, एक पुल जनरेट हुआ तो नीचे से रूट से पानी ऊपर की तरफ आने लगा, इसको कहते हैं ट्रांसपायरेशन पुल, ठीक है ना। तो मैं मैं सुपरफिशियली बता रहा हूँ ट्रांसपायरेशन पुल के बारे में। तो इसके अंदर पानी कैसे आएगा ऊपर, तो अब हम बनाते हैं हमारा क्या, जाइलम। आ जाओ जाइलम बनाते हैं। तो रेड कलर लिया मैंने, यहाँ पर एक लकीर खींची और यहाँ पर एक लकीर खींची, ये बन गया हमारा जाइलम, ओके। तो यहाँ पर वाटर के मालिक्यूल्स मौजूद हैं। तो अब वाटर के मालिक्यूल्स कैसे आएंगे ऊपर, तो वहाँ पर एडिशन काम कर रही है। एडिशन के वाटर के जो मालिक्यूल्स हैं, वाटर के मालिक्यूल्स हैं, उनके दरमियान अट्रैक्शन, उनको बांध के रखा हुआ है आपस में, आपस में एक जगह पर जो है बंधे हुए हैं और ऊपर जा रहे हैं। तो इस एडिशन की वजह से वाटर के मालिक्यूल एक जगह पर अपने बंधे हुए हैं। और दूसरी क्या है, एडिशन। एडिशन की वजह से ये क्या है, क्या चिपके हुए हैं। ये जो है वेसल है, जाइलम का जो वेसल है, जाइलम की वेसल है, इनके वाटर के मालिक्यूल्स को अट्रैक्ट कर रही है अपनी तरफ, ठीक है। तो वहाँ पर बैकवर्ड फ्लो नहीं हो रहा, तो वहाँ पर वाटर इजीली जो है ट्रांसपायरेशन पुल जनरेट हो जाता है और वाटर ऊपर की तरफ मूव कर जाता है, ठीक है, ऊपर की तरफ मूव कर जाता है। ये होता है ट्रांसपायरेशन पुल। मुझे लाजमी बताना तुम लोगों ने पढ़ा है या नहीं है। तो ट्रांसपायरेशन ऐसे पुल जनरेट होता है, तो इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं दो चीज़ें, कोहेजन, ठीक है, कोहेजन और एडिशन।
ओके, ये दो प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो यहाँ पर इसीलिए जाइलम टिश्यू का इन्होंने एग्जाम्पल दी हुई है हमारे पास बुक में, इन्होंने डायग्राम बनाई हुई है। Adhesion and cohesion, cohesion and adhesion create tension within xylem that helps move water upward. Water upward मतलब ट्रांसपायरेशन पुल जनरेट हुआ, ट्रांसपायरेशन पुल जनरेट हुआ तो जाइलम से पानी ऊपर आने लगा, और ये इसलिए मुमकिन हुआ, ये इसलिए मुमकिन हुआ ये दो प्रॉपर्टीज़ पानी में मौजूद थी, ठीक है। तो आज के वीडियो लेक्चर में हम लोग समझेंगे हाई स्पेसिफिक हीट, कि वाटर की हाई स्पेसिफिक हीट कैसे इंपॉर्टेंट है। तो हाई स्पेसिफिक हीट होती क्या है? तो कोई भी एक हमारे पास सब्सटेंस ले लो, कोई भी एक सब्सटेंस ले लो हमारे पास है, तो उसका एक टेम्परेचर है, समझ लो उसका टेम्परेचर है ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड। अब हमें इसको जो है ट्वेंटी वन डिग्री सेंटीग्रेड करने के लिए कुछ हीट देनी पड़ेगी, हीट एनर्जी, तो वो एब्जॉर्ब करेगा, तो ये ट्वेंटी वन डिग्री सेल्सियस। अब जितनी अमाउंट में इसको हीट एनर्जी देनी पड़ेगी उसकी यही होगी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, उसकी हीट कैपेसिटी हो जाएगी। कोई भी एक सब्सटेंस ले लो, उसको अगर तुम्हें टेम्परेचर एक डिग्री सेंटीग्रेड उस टेम्परेचर को राइज कराना है, फॉर सपोज उसका टेम्परेचर है इनिशियल है ट्वेंटी और उसको तुम्हें पहुंचाना है ट्वेंटी वन पर, तो जितनी अमाउंट में हीट तुमको देनी पड़ेगी वो होती है उसकी हीट कैपेसिटी। वो सब्सटेंस एक ग्राम की होता है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। अब स्पेसिफिक हीट, अब बुक के हिसाब से देखें क्या लिखा हुआ है, specific heat of a substance is the amount of heat energy required to raise the temperature of one gram of that substance by one centigrade, one degree centigrade. तो स्पेसिफिक हीट एनर्जी वो एनर्जी होती है किसी भी सब्सटेंस को यानी देनी पड़ती है, रिक्वायर होती है उसका एक डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर बढ़ाने के लिए। किसी सब्सटेंस का एक डिग्री पंद्रह है इनिशियल टेम्परेचर, अगर हमें सोलह करनी पड़ेगी तो जो अमाउंट में हमें हीट देनी पड़ेगी वही उसकी specific heat capacity, high specific heat या स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कहते हैं। उसकी क्या होगी, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। तो वाटर की होती है हाई स्पेसिफिक हीट, ठीक है ना। तो वाटर की स्पेसिफिक हीट है, समझ लो अगर हमारे सेल के अंदर आपको पता है कंटिन्यूसली रिएक्शंस हो रहे होते हैं और वहाँ से एनर्जी रिलीज़ हो रही होती है, तो वाटर की जो एनर्जी है, वाटर क्या है एब्जॉर्ब कर लेता है उसकी एनर्जी को, और वाटर जो है हाई हीट एब्जॉर्बेंट है, बेस्ट जो है एब्जॉर्ब कर लेता है, उसकी हीट कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है। तो ये बॉडी के टेम्परेचर को स्टेबलाइज, सेल के टेम्परेचर को स्टेबलाइज करता है by absorbing its heat energy, ठीक है ना। इसकी हाई हीट कैपेसिटी है तो जितनी ये एब्जॉर्ब करेगा। फॉर सपोज तुम एक बैलून ले लो, एक बेस्ट एक्सपेरिमेंट करना है, एक बलून ले लो, ठीक है ना। बलून को अगर तुम एक लाइटर जलाओ तो वो हवा का फूला हुआ बलून है, तो उसके ऊपर नीचे हाइटर रखोगे ना, लाइटर से आग फायर अप करोगे तो वो फट जाएगा। उसी जगह पर उस बलून में आप थोड़ा सा पानी डाल लो, उस बलून में पानी डाल के उसको फुला लो, फिर बंद कर दो, तो अब नीचे पानी हो जाएगा। अब तुम उसको पकड़ोगे तो नीचे पानी होगा, तब जब तुम उसके ऊपर हीट दोगे तो बलून फटेगा नहीं, बलून काला होगा।
बलून का कलर काला होगा, क्यों? वो जो हीट दी जा रही थी वो वाटर ने उसकी जो है एब्जॉर्ब कर ली थी। क्यों? वाटर की हीट हाई हीट कैपेसिटी है, ठीक है ना। तो सेल के अंदर टेम्परेचर बढ़ जाता है या कुछ होता है तो वाटर की एक प्रॉपर्टी है, ओके, ठीक है ना। तो होम्योस्टेसिस में ये प्रॉपर्टी हेल्प करती है, टेम्परेचर को स्टेबलाइज करने में ये प्रॉपर्टी हेल्प करती है वाटर की, ठीक है ना। बुक पढ़ लो। The high specific heat of water is high due to its polar nature. इसकी जो पोलरिटी होती है, पोलर नेचर जो होती है इसकी, इसकी वजह से तो जो हीट होती है हाइड्रोजन के बॉन्ड को तोड़ने में लग जाती है और ये प्रोसेस जब तक हो रहा हो तो देर लग जाती है, तो इसकी जो हाई हीट कैपेसिटी होती है अच्छी खासी, ठीक है। It means water required high amount of heat. Water को हाई अमाउंट की हीट चाहिए होगी तो उसके टेम्परेचर में चेंज होने में, उसको गर्म होने में, उसको तपने में। It works as temperature stabilizer. तो ये टेम्परेचर को स्टेबलाइज करता है, समझ लो होम्योस्टेसिस हो रही है तुम्हारी थर्मोरेगुलेशन, और तुम्हारे प्रोटोप्लाज्म को सडन थर्मल जो है चेंजेस के हेल्प करता है। तो यहाँ पर वर्ड आ रहा है charges, and hence protect protoplasm against sudden thermal charges. अब मेरे ख्याल से यहाँ पर चार्जेस नहीं चेंजेस होगा, चेंजेस आएगा, क्योंकि प्रोटोप्लाज्म के थर्मल जो चेंजेस होते हैं, रिएक्शंस चल रहे होते हैं, तो वहाँ पर चेंजेस को मेंटेन करने में क्या हेल्प करेगा। तो चार्जेस मेरे ख्याल से नहीं होगा। तो आपके जो स्कूल वाले हैं टीचर जिन्होंने आपको पढ़ाया है, तो उनसे पूछ लीजिएगा सर यहाँ पर चार्जेस कैसे आया, तो उन्होंने जो भी आपको बताया है कॉन्सेप्ट तो वो मुझे आप बता दीजिएगा, मैं भी देखूँगी आपके स्कूल में क्या पढ़ाया जा रहा है। कमेंट सेक्शन में कॉन्सेप्ट दे दीजिएगा अगर आपको पता है तो। तो इंशाअल्लाह ताला मैं नेक्स्ट वीडियो में समझ कर, मैं पूछ कर आपको बताऊंगा यहाँ पर चार्जेस का क्या मकसद है या चेंजेस होगा। But I think so seventy percent, seventy five percent मैं आपको गारंटी से दे रहा हूँ यहाँ पर चेंजेस होगा, बट ट्वेंटी फाइव परसेंट अनसर्टेनिटी है, ठीक है ना। अभी हम समझने जा रहे हैं हाई हीट ऑफ वेपोराइजेशन। तो ये तकरीबन समझ लो इसी का ही टॉपिक है, समझ लो हाई स्पेसिफिक हीट का। ऐसे कि ये तुमने नाइन्थ की फ़िज़िक्स में पढ़ा होगा लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन, कुछ याद, नाम याद आ रहा है, लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन और high specific heat, heat capacity वाला, तो इसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अगर तुमने नाइन्थ की फ़िज़िक्स थोड़ी अच्छी पढ़ी होती तो अभी तुम लोगों को समझ आ गया होगा पूरा। तो दिमाग दौड़ाओ थोड़ा। तो हाई हीट ऑफ वेपराइजेशन, तो वाटर की एक ये भी एक इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टी कैरेक्टरिस्टिक कह लो है, और बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये हमें बॉडी में बहुत ज़्यादा मेंटेनेंस करती है थर्मो रेगुलेशन की और हीट की और टेम्परेचर को जो है कंट्रोल करती है, ठीक है ना। तो हाई हीट ऑफ वेपराइजेशन का क्या मकसद है, अब मैं तुम लोगों को समझाता हूँ। The amount of heat required to change liquid state of water to vapour state is called heat of vaporization. अब समझ लो, मैं तुम्हें समझाता हूँ। देखो अगर तुम्हारे पास वाटर है, तुम्हारे पास एक पानी है, तो ये तुम्हारे पास लिक्विड है, ठीक है ना।
तो इसका जो टेम्परेचर तुमने आग लगा दी है, यहाँ पर आग लगा दी है तुमने, इसको जो हीट दे रहे हो तुम लोग, ठीक है ना, तो इसका टेम्परेचर हो गया 100 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो जब 100 डिग्री सेल्सियस इसका टेम्परेचर हो गया है तो क्या होगा, तो ये जो हीट है, समझ लो तुम्हारे वाटर का इनिशियली टेम्परेचर है 90 डिग्री सेल्सियस, तो 90 डिग्री सेल्सियस इनिशियल है। जब तुम लोगों ने यहाँ पर हीट दी इस पानी को, शुरू में 90 है, सुनो गौर से, शुरू में पानी का टेम्परेचर क्या है, 90 है। जब तुमने यहाँ पर हीट दी इसको, हीट एनर्जी दी फायर की सूरत में, तो इसका टेम्परेचर हो गया 100। तो इस हीट ने क्या किया, इस हीट ने वाटर के टेम्परेचर को राइज करवाया। अब आगे जो तुम कंटिन्यूस हीट दोगे तो वो टेम्परेचर 100 से ज़्यादा राइज नहीं होगा वाटर का, वो टेम्परेचर वाटर का 100 से ज़्यादा राइज नहीं होगा। तो वो हीट कहाँ जाएगी, तो वो हीट वाटर की स्टेट कन्वर्ट करने में लग जाएगी। वाटर यहाँ पर किस फॉर्म में, वाटर लिक्विड की फॉर्म में, तो वो जो हीट जाएगी यहाँ पर 100 डिग्री पर, तो वो इसकी स्टेट को चेंज करने में लग जाएगी, मतलब ये वेपर की फॉर्म में लग जाएगी, इसको लिक्विड से वेपर कन्वर्ट करने में इसकी जो हीट होगी वो लग जाएगी, इसका टेम्परेचर राइज नहीं होगा, ठीक है। तो ये होती है heat of vaporisation, heat of vaporisation इसको ही हम कहते हैं हीट ऑफ वेपराइजेशन, जो तुमने नाइन्थ की फिजिक्स में पढ़ा है, ठीक है। अब देखो हमारे पास लिखा हुआ है high heat of vaporisation, the amount of heat required to change liquid state of water to vapour state. Liquid state कहाँ पर था, समझ लो 90 पर था, 99 पर था। जब ये 100 पर आया तो 100 के बाद ये वेपर स्टेट में कन्वर्ट होने लगा पानी। क्यों? वो जो हीट थी वाटर की टेम्परेचर को राइज नहीं करने लगी। 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर जो हीट हम दे रहे हैं वो वाटर की टेम्परेचर को राइज नहीं कर रही, वो वाटर की स्टेट को चेंज करने में लग जा रही है, और उसको ही हम कहते हैं heat of vaporisation, latent heat of vaporisation, ठीक है। Is called heat of vaporisation. Greater the heat of vaporization, higher will be the chances of stability in state and और वाइस वर्सा। तो उसकी जो हीट, हाई हीट कैपेसिटी होगी, और जितनी ज़्यादा हाई हीट कैपेसिटी होगी मतलब उसकी स्टेट की स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी। तो वाटर की है जो कि हमारे लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। Water has very high heat of vaporisation. Water की जो है 574 किलो कैलोरी पर किलोग्राम इसकी क्या है, हीट ऑफ वेपराइजेशन है, ठीक है। बुक कहती है 574 किलो कैलोरीज पर किलोग्राम, बुक कहती है। Therefore water requires to absorb high heat to change its state from liquid to vapour. तो वाटर को ज़्यादा एनर्जी चाहिए होती है, हीट की एनर्जी। फॉर सपोज तुम्हारी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ गया, टेम्परेचर तुम्हारी बॉडी का बढ़ गया, तो तुम्हारी टेम्परेचर बॉडी के बढ़ने के बाद जो वाटर ने क्या किया, उस टेम्परेचर को एब्जॉर्ब किया, उस हीट एनर्जी को, उस टेम्परेचर, उस हीट को एब्जॉर्ब किया और ठीक है, और अपनी स्टेट को चेंज कर दिया। और क्योंकि वाटर की बहुत ज़्यादा है हीट ऑफ वेपराइजेशन, तो वो पानी ज़्यादा हीट एब्जॉर्ब करके वेपर की फॉर्म में उड़ गया और बॉडी क्या हो गई, थर्मो रेगुलेट हो गई, मेंटेनेंस हो गई उसकी टेम्परेचर की, ठीक है, जो है रेगुलेट हो गया उसका टेम्परेचर, जैसे भी आप इसको एक्सप्लेन करो, ठीक है। अब देखो वो क्या कहती है, it give stability to water molecules and state in cell. तो ये वाटर के मॉलिक्यूल्स को क्या देता है, स्टेबिलिटी देता है, and molecules and its state in cell. तो इसके सेल के अंदर हमें पता है सेवेंटी से नाइन्टी परसेंट जो है पानी होता है, एंड वो अच्छा खासा हाई हीट ऑफ वेपराइजेशन करता है और उसकी हाई हीट कैपेसिटी है, ठीक है। It plays an important role in thermoregulation. वो मैंने तुमको समझाया थर्मो रेगुलेशन में कैसे करता है। जब हमारा टेम्परेचर बढ़ जाता है तो ये क्या हीट को एब्जॉर्ब कर लेता है, जितनी इसकी कैपेसिटी होती है एब्जॉर्ब करने की, और इसकी अपनी स्टेट चेंज करने में लगा देता है और वेपर की फॉर्म में उड़ जाता है। For suppose provide cooling effect, तो ये टेम्परे थर्मो कहते हैं टेम्परेचर को। क्लास नाइन मैट्रिक में तुमने होम्योस्टेसिस चैप्टर नंबर टू में पढ़ा होगा। तीन टाइप की जो है जो है तुम्हारे पास मेंटेनेंस होती है होम्योस्टेसिस, उसमें से एक थी thermoregulation, the maintenance of temperature according to the outer temperature. हमारी बॉडी का नॉर्मल टेम्परेचर होता है 37.4 डिग्री सेल्सियस जो होता है ऑप्टिमम टेम्परेचर, ठीक है। तो ये जो है हमारे पास हाई हीट ऑफ वेपराइजेशन, ये जो प्रोवाइड करता है कूलिंग इफेक्ट करता है। मैट्रिक क्लास में तुम लोगों ने ट्रांसपायरेशन पढ़ा होगा, ट्रांसपायरेशन को तुमने पढ़ा होगा। तो ट्रांसपायरेशन में क्या होता है, ट्रांसपायरेशन में तुम्हारा जो है, तुम्हारी जो सनलाइट पड़ रही होती है डायरेक्टली तुम्हारे लीफ पर सनलाइट पड़ रही होती है, तो वो उस हीट एनर्जी को एब्जॉर्ब करके, वो उस हीट एनर्जी को एब्जॉर्ब करके क्या वाटर के एच टू ओ को से इसी के अंदर ही गैस की फॉर्म, वेपर की फॉर्म में कन्वर्ट करके क्या स्टोमेटा से बाहर निकाल देता है, ठीक है। और उसके नतीजे में कार्बन डाइऑक्साइड अंदर चली जाती है क्या, और उसी की मदद से ये जो एच टू ओ वेपर की फॉर्म में निकला है, तो इसी की मदद से ट्रांसपायरेशन का पुल जनरेट होता है, ट्रांसपायरेशन का पुल जनरेट होता है और इसकी हेल्प करता है वाटर की कोहेजन और एडिशन की प्रॉपर्टी। तो तुम लोगों ने मेरा पहला लेक्चर सुना होगा कि वाटर की कोहेजन एंड एडिशन वाली प्रॉपर्टी से सुनते हुए आ रहे होगे, तो ये तुम्हें बिल्कुल समझ आ गया होगा, क्योंकि मैंने पहले वाली प्रॉपर्टी में इसको बिल्कुल क्लियर कट आपको समझाया, क्लियरली एक्सप्लेन कर दिया इस चीज़ को। दूसरी होती है पर्सपायरेशन। पर्सपायरेशन कहते हैं स्वीट का रिलीज़ होना, मतलब पसीना निकलना, ठीक है। पर्सपायरेशन कहते हैं स्वीट का आना, मतलब तुम्हारा पसीना होता है ना, तुम अगर गर्मी होती है, कि तुम बाहर धूप में चले जाओ, अभी गर्मी का माहौल हो रहा है तो तुम्हें ज़्यादा पसीना आ रहा होगा, तुम थकोगे तो तुम्हारे जो है पसीना आ रहा होता है। क्यों? तुम्हारी बॉडी आउटर टेम्परेचर में हीट ज़्यादा है, हीट को एब्जॉर्ब करती है, तो हमारी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो हमारी बॉडी को एक मेंटेन टेम्परेचर चाहिए होता है, एक ऑप्टिमम टेम्परेचर। तो उसके लिए वो क्या है, वो ज़्यादा टेम्परेचर को रिलीज़ करने के लिए वाटर को एवापोरेट करती है in the form of evaporate या रिलीज़ कर दो स्वेट में, ठीक है, वो हीट को एब्जॉर्ब करके निकल जाता है। तो अब ये क्या होता है, स्वेट का रिलीज़ हमारा क्या होम्योस्टेसिस को मेंटेन करता है। क्लास मैट्रिक में तुम्हें मैंने क्लियरली एक टॉपिक था हमारे पास, role of skin in regulating body temperature, thermo regulation का ही पार्ट है। तो मैंने क्लास मैट्रिक को बिल्कुल इजीली चैप्टर में समझाया था ये कैसे काम करती है। अब देखो production of sweat, production of sweat में लिखा हुआ है the sweat gland starts to produce and secrete sweat, the sweat accumulates at the surface of skin which evaporates with heat energy so the body feels cooling. तो इससे कूलिंग होती है। तो इसका अगर तुम्हें देखनी है वीडियो तो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में चले जाओ या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक तुम्हें मिल जाएगा कि role of skin in thermo regulation, तो उस पर क्लिक करके उसको देख लेना, ठीक है। बाय बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। तो अभी हम समझने जा रहे हैं हमारे पास हाइड्रोफोबिक एक्सक्लूजन, ये वाटर की एक प्रॉपर्टी होती है। वाटर की दो टाइप की प्रॉपर्टी होती है, एक होती है वह हाइड्रोफोबिक और एक होती है हाइड्रोफिलिक। दो टाइप की प्रॉपर्टी होती है, उनमें से जो होती है एक प्रॉपर्टी होती है हाइड्रोफोबिक एक्सक्लूजन, ठीक है ना। तो बेसिकली हाइड्रोफोबिक एक्सक्लूजन होता क्या है या होती क्या है वॉट एवर। तो basically it is tendency of water to coalesce oil drop into large droplet. Coalesce मतलब यानी मिलाना, छोटी छोटी दो तीन यानी छोटे छोटे डोमेन्स को या पार्टिकल्स को एक फॉर्म में बड़ा करके कर देना। फॉर सपोज यानी कॉलेस यानी ज्वाइन करना, आई थिंक सो इस हिसाब से इसको यूज़ किया गया है, वट एवर। तो बेसिकली हमारे पास जो सेल के अंदर जो होती है हाइड्रोफोबिक और हाइड्रोफिलिक, मैं आपको जनरल एग्जांपल देता हूँ हाइड्रोफोबिक की। तो जब कभी भी आपने फॉर सपोज बारिश हुई है या आप कभी पौधों को जब पानी देते हैं तो आपने एक चीज़ देखी होगी कि तो जब आप पानी देते हैं पौधों को तो अग, उसके जो लीफ पर जब पानी की बूंदें गिरती हैं, तकरीबन तकरीबन जो पानी की बूंदें गिरती हैं वो ऐसे स्फेरिकल फॉर्म में हो जाती हैं, ऐसे स्फेरिकल फॉर्म में हो जाती हैं। देखो बूंद फेंकी आपने, वो स्फेरिकल की फॉर्म ले लेती है, ठीक है। अगर हम किसी भी स्किन के ऊपर पानी रखें या टेबल के ऊपर पानी की बूंद डाल दें, टेबल के ऊपर कोई भी पानी की बूंद डाल दे तो वो पानी की बूंद स्ट्रेट हो जाती है, बैठ जाती है, डिसॉल्व हो जाती है, फैल जाती है। बट जब हम कभी भी जो है शीशे के ऊपर, शीशे के ऊपर या लीफ के ऊपर पानी की बूंद डालते तो वो स्फेरिकल हो जाती है। तो फ्लैट क्यों नहीं हो जाती है ऐसे? यहाँ पर फ्लैट की बनाई मैंने, फ्लैट क्यों नहीं हो जाती है हमारे पास बूंद?
क्योंकि लीफ की बनावट ही लीफ की बनावट ही ऐसी स्पेशल टाइप की होती है कि वो जो है वाटर को रिपेल करता है, वाटर को हेट करता है, तो वो स्फेरिकल की फॉर्म ले लेता है। फ्लैट ले लेता तो क्या कॉन्टैक्ट एरिया बढ़ जाता, बट उसने क्या स्फेरिकल ले लिया और यहाँ से उसका जो है कॉन्टैक्ट एरिया लीफ का कम हो गया। कॉन्टैक्ट एरिया कम हो गया, क्यों? क्यों यहाँ पर इतना एरिया जो है कॉन्टैक्ट कर रहा है, अदरवाइज फ्लैट हो जाता तो इतना कॉन्टैक्ट एरिया क्या कॉन्टैक्ट में होता। तो एक बात तो ये कॉन्टैक्ट एरिया बहुत ज़्यादा लेस हो जाता है इससे। तो ये हाइड्रोफोबिक की एक प्रॉपर्टी होती है, इसी हिसाब से हाइड्रोफिलिक भी होती है। तो ये हाइड्रोफोबिक प्रॉपर्टी हमें हमारी सेल मेम्ब्रेन में भी मिलती है। हमारी सेल मेम्ब्रेन का एक स्ट्रक्चर होता है लिपिड बायलेयर का स्ट्रक्चर, ठीक है ना। ये हमारे पास सेल मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर है, ओके, सेल मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर है। तो यहाँ पर हमारा जो हेड होता है हाइड्रोफिलिक हेड होता है, वाटर को लव करता है, वाटर को एच टू ओ के मालिक्यूल को अपनी तरफ खींचता है। और जबकि ये इसकी जो टेल्स होती हैं ये वाटर को एच टू ओ को अपने से दूर ले जाती हैं, यानी भाई दूर निकल, मुझे चाहिए नहीं। तो इससे क्या होता है, सेल की इंटीग्रिटी यानी मेंटेन हो जाती है। जब तक ये वाटर को अट्रैक्ट करके रखता है एक जगह पर और ये यहाँ से बाहर निकलने नहीं देता वाटर को, या वाटर को रिपेल कर देता है, तो इससे सेल की एक इंटीग्रिटी जो होती है ना वो मेंटेन होकर रहती है। सेल क्या होता है, मेंटेन होकर रहता है, उसकी इंटीग्रिटी टर्जिडिटी मेंटेन होती है। तो ये हाइड्रोफोबिक एक्सक्लूजन की वजह से। तो आपने एक जनरली एक चीज़ नोट की होगी, इसको मिटा दें लीव वाले को। आपने जब भी देख लिया, आपने घर में ये एक्सपेरिमेंट किया होगा, आपने अगर कोई भी, भी एक गिलास पानी का लिया है, शीशे वाला, शीशे का गिलास पानी का लिया और उसमें पानी डाल दिया आपने, आपने उसमें पानी डाल दिया, तो जब आपने एक बूंद डाली ते ऑयल की, जब आपने एक बूंद डाली इसमें ऐसे, फिर दूसरी डाली, तीसरी डाली, तो ऐसा क्या होगा, वो बीच में एक ऐसा पॉइंट आएगा, वो तीनों के तीनों करीब हो जाएंगे आपस में। ऐसा होगा कि वो करीब हो जाएंगे। तो ये हाइड्रोफोबिक एक्सक्लूजन है। हाइड्रोफोबिक एक्सक्लूजन क्यों है? Water is a polar molecule और ये वाटर जो है इसको डिजोल्व नहीं करता। पोल लाइक डिजोल्व लाइक, ये रूल पढ़ा है आप लोगों ने, लाइक डिजोल्व लाइक। तो water is a polar molecule and जो ऑयल है हमारे पास वो अननॉन पोलर है, अननॉन पोलर है मालिक्यूल, तो इसकी वजह से वो डिजोल्व नहीं करता, तो ये डिजोल्व नहीं होता। तो इस हिसाब से हमारे पास सेल के अंदर वाटर होता है तो बहुत सारी चीज़ें इस प्रॉपर्टी की वजह से डिज़ोल्व नहीं होती। सेल मेम्ब्रेन की जो है टर्जिडिटी बेस्ट, हमारी जो सेल मेम्ब्रेन की इंटीग्रिटी है वो बेस्ट होकर रहती है due to this property hydrophobic exclusion. ठीक है, I hope यहाँ तक तुम लोगों को समझ आ गया होगा। तो नेक्स्ट टॉपिक में नेक्स्ट चीज़ को डिस्कस करेंगे, that is amphoteric. Water is the amphoteric substance. Okay.
तो आज के टॉपिक में हम पढ़ेंगे IonizationOfWater। तो बेसिकली ये केमिस्ट्री क्लास 10 केमिस्ट्री के चैप्टर नंबर 2 एसिड बेस एंड साल्ट का टॉपिक है, जिसमें हमने पढ़ा था IonizationOfWater को डिटेल में, ठीक है ना। IonizationOfWater, तो वाटर जो है आयोनाइजेशन वाटर का मकसद ये है कि वाटर जो है आयोनाइज हो जाता है। अगर हम वाटर का ले लें, समझ लो हमने वाटर के 10 मिलियन मालिक्यूल ले लिए हैं, तो उनमें से क्या होगा, तो वाटर का जो मालिक्यूल होगा ना एक, तो वो ब्रेक डाउन हो जाएगा या डिसोसिएट हो जाएगा H प्लस हाइड्रोजन और हाइड्रोक्साइड किस में, आयन में, ठीक है ना, hydrogen ion and hydroxide ion में, ठीक है ना, टूट जाएगा। हमारे पास कितने होते हैं, H2 होते हैं और एक ऑक्सीजन होता है, यानी एक एटम ऑक्सीजन का दो हाइड्रोजन, तो हमारे पास एक H अलग हो गया और OH अलग हो गया, ये पूरा बन गया, ठीक है ना। तो उसको कहते हैं ब्रेकडाउन या आयोनाइजेशन। तो अब होता क्या है, ये जो है एक रिवर्सिबल रिएक्शन होता है। Ionization of water is the reversible reaction and we denote this like this. हम इसको ऐसे टाइप करते हैं, राइट करते हैं, देख लो गौर से देखना, H2O, इसको हम करेंगे ऐसे, ये रिवर्सिबल रिएक्शन है, H प्लस और हमारे पास क्या, और OH माइनस, ठीक है। इस रिएक्शन को हम ऐसे डिनोट करते हैं, ठीक है ना। तो ये हमारे पास रिएक्शन है, तो ये एक रिवर्सिबल रिएक्शन है, ये डायनामिक इक्विलिब्रियम पर चलता फिरता है। तो ये क्या है, IonizationOfWater है। तो इसका डिटेल्ड कॉन्सेप्ट क्लास 10 वाला अगर तुमने नहीं पढ़ा तो इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहाँ पर मैंने पूरा समझाया है इसका केसी क्या होगा, इसका के डब्ल्यू और इसकी फर्दर मोर डिटेलिंग की हुई है। बट बायोलॉजी में तुम पढ़ रहे हो तो इसको इतना डिटेल में मत लेके जाओ। तो अब देखो, वाटर की जो होती है दो प्रॉपर्टीज़ होती हैं। वाटर कब बेस की तरह भी एक्ट करता है कभी कभी और एसिड की तरह भी एक्ट करता है। वाटर एसिड की तरह भी एक्ट करता है और बेस की तरह भी एक्ट करता है। तो इसका पता हमें तब चलेगा कि रिएक्शन किस टाइप का है। रिएक्शन के हिसाब से या तो वो एसिड की तरह एक्ट करेगा या तो बेस की तरह एक्ट करेगा, या तो प्रोटॉन को लूज़ करेगा या प्रोटॉन को डोनेट करेगा, ओ सॉरी, या तो प्रोटॉन को लूज़ करेगा या प्रोटॉन को एक्सेप्ट करेगा, ठीक है ना। तो वो एसिड की तरह भी बेस एक्ट करता है और एसिड की तरह भी, एसिड और बेस दोनों की तरह एक्ट करता है। तो वो चीज़ें जो एसिड की तरह भी एक्ट करें, बिहेव करें और बेस की तरह भी बिहेव करें, तो उसको कहते हैं amphoteric. That is called amphoteric substances. क्यों वाटर क्या एम्फोटेरिक इन नेचर है? क्योंकि वो एसिड की तरह भी एक्ट करता है और बेस की तरह भी एक्ट करता है, ठीक है। तो यहाँ पर एसिड और बेस की कुछ क्लास 10 की केमिस्ट्री बुक में एग्जाम्पल है, देख लो। ये हमारे पास रिएक्शन है, रेड से मैं यूज़ कर रहा हूँ, देख लेना। तो ये एक रिएक्शन है हमारे पास। तो एच सी एल में जब हमने रिएक्ट करवाया एच टू ओ में, एच सी एल डाला, तो एच टू ओ ने कैसा बेस की तरह एक्ट किया, ये बेस है एच टू ओ, और यहाँ पर बन गया हमारे पास हाइड्रोनियम आयन और सी एल माइनस, ठीक है, हाइड्रोनियम आयन बन गया। तो बेस कैसे हुआ, इसने क्या कहते हैं उसको एक्सेप्ट कर लिया, एच जो है हमारे पास प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर लिया, बेस ने प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर लिया। और अब एक और रिएक्शन है H two O plus C N cyanide, तो साइनाइड के साथ इसने रिएक्ट करा तो एच टू ओ वाटर यहाँ पर एसिड की तरह एक्ट कर रहा है, वाटर जो है एसिड की तरह एक्ट कर रहा है, तो इसमें इसने एच एक एच को निकाल दिया, एक एच को छोड़ दिया, तो यहाँ पर ओ एच बन गया और एच सी एन बन गया। तो वाटर ने यहाँ पर क्या किस तरीके से एक्ट किया, इस वाले में एक किस तरीके से एक्ट किया, in this case water is acting as an acid, और इन दिस केस और in this case water is acting like a base, ठीक है ना। तो किस टाइप का रिएक्शन हो रहा है उस पर ऊपर डिपेंड करेगा वाटर बेस है या एसिड है, ठीक है। तो अब देखो ये हमारे पास एक और वाटर की प्रॉपर्टी होती है, इसी में ही पढ़ते हैं। वाटर जो है बफर सॉल्यूशन है, यानी वाटर बफर की तरह भी एक्ट करता है। हमारे सेल के अंदर बफर की तरह भी बफर सॉल्यूशंस होते हैं कुछ अलग अलग टाइप के, तो बफर की तरह भी एक्ट करता है। बफर का काम क्या होता है? बफर का काम ये होता है कि हमारी बॉडी में समझ लो एक नॉर्मल पीएच है सेवन पॉइंट टू की, सेवन पॉइंट ज़ीरो से लेकर सेवन पॉइंट थ्री फोर तक की है, ये ले लिया, तो हमारी पीएच फोर सपोज सेवन पॉइंट फाइव हो जाती है, तो हमारी पीएच बढ़ गई। तो पीएच को मेंटेन करने के लिए वाटर क्या है, इसके पास एच प्लस भी मौजूद है, ओ एच माइनस भी मौजूद है, तो ये जो है इसकी यानी पीएच को बैलेंस करने में सेवन पॉइंट फोर, सेवन पॉइंट थ्री तक लाने के लिए हेल्प करता है। ये पीएच, अगर मैं पीएच में कोई चेंज आता है तो वो पीएच को मेंटेन करके रखता है, so that it is called buffer, ठीक है, बफर सॉल्यूशन। तो बफर होते हैं, एसिडिक बफर भी होते हैं और हमारे पास बेसिक भी होते हैं। एसिडिक बफर बनते हैं हमारे पास वीक एसिड और उसके साल्ट से, और वो बनते हैं वीक बेस और उसके साल्ट से। तो ये डीप कॉन्सेप्ट है बफर का, तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा पूरा। बफर की वीडियो का लिंक जो है चार पाँच दिन के बाद अपलोड होगा, ठीक है ना। आप वीडियो देख रहे हैं मुझे नहीं पता, तो चार पाँच दिन के बाद वीडियो अपलोड होगी। बट IonizationOfWaterClass11 का एक बेसिक कॉन्सेप्ट का लिंक आपको अभी मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। तो अब सीन क्या है, तो it also behaves as buffer due to this nature. इसकी एम्फोटेरिक, ये एम्फोटेरिक नेचर में आपको समझा दिया, तो बफर की तरह भी एक्ट करता है। It maintains pH for enzymatic activities in cells and organs. तो ये पीएच को बैलेंस करता है, पीएच को मेंटेन करता है। पीएच में थोड़ा सा चेंज आ जाता है तो ये मेंटेन कर लेता है। किसके लिए मेंटेन करता है? पीछे लिखा हुआ एंजाइमेटिक एक्टिविटीज़। तो एंजाइम जो होते हैं ना हमारे पास, एंजाइम सेंसिटिव होते हैं, पीएच सेंसिटिव होते हैं। एंजाइम क्या होते हैं? पीएच सेंसिटिव होते हैं, याद रख लो। थोड़ा सा भी उनके अंदर पीएच का चेंज आया, वेरिएशन आया, पीएच के अंदर, तो वो क्या हो जाएगा, उसका या तो रिएक्शन स्लो हो जाएगा या फास्ट हो जाए या जो होता है डी नेचर हो जाएगा, वो एंजाइम डी नेचर हो जाएगा, एक प्रॉपरली वर्क नहीं करेगा, ठीक है ना। तो इसके लिए हमें एंजाइम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। हमारी जो एनर्जी बन रही होती है, हाँ, बड़े मालिक्यूल्स का छोटे मालिक्यूल में टूटना, जैसे मैंने आपको समझाया, तो वो एंजाइम के ज़रिए होते हैं। तो अगर पीएच में चेंज आ जाएगा वो काम नहीं होगा, वो काम नहीं होगा, हमें एनर्जी नहीं मिलेगी, पूरा सिस्टम जो चल रहा है वो सीक्वेंस टूट जाएगी। सो डेट एंजाइम को ये होम्योस्टेसिस होना बहुत ज़्यादा लाजमी है। तो इसलिए ये एक बफर सॉल्यूशन की भी तरह हेल्प करता है। ये वाटर की ये नेचर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है हमारे सेल के अंदर, ठीक है। अभी आते हैं AnamalousBehaviourOfWater. तो AnamalousBehaviourOfWater का क्या मकसद है? तो एनामोलस वर्ड की मीनिंग क्या है पहले तो ये जान लेते हैं। एनामोलस कहते हैं अनयूजुअल को, मतलब वो इरेगुलर या अनयूजुअल यानी गैर मामूल, यानी वो चीज़ जो कि प्रेडिक्ट ना की जाए। ये से कि अनयूजुअल मतलब कुछ थोड़ा बेमामूल या अलग सा थोड़ा बिहेवियर शो करना, अनयूजुअल। अनयूजुअल कैसे, मतलब तमाम के तमाम मैटर उस बिहेवियर को यानी शो कर रहे हैं, बट ये एक चीज़ है वो उस बिहेवियर को शो नहीं कर रही है, तो मतलब किसी पॉइंट पर आके वो बिहेवियर का शो ना होना। आप वीडियो को एंड तक देखें, आपको क्लियरिफाई हो जाएगा कि इस, इस लाइन का मकसद क्या है। मुझे यकीन है आप लोगों को यहाँ तक अभी समझ नहीं आ रहा होगा मैं कह ही क्या रहा हूँ। आप वीडियो को एंड तक देखें और मुझ पर यकीन रखें, इंशाअल्लाह ताला सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो AnamalousBehaviourOfWater मतलब अनयूजुअल बिहेवियर ऑफ वाटर, मतलब गैर मामूल या कोई भी एक्सपेक्ट ना करने वाला वाटर का ऐसा एक स्पेशल टाइप का बिहेवियर। और ये जो बिहेवियर है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर ये बिहेवियर नहीं होता तो हमारे जो है सर्दियों में या कुछ ऐसे इलाके जहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड होती है, फॉर सपोज कैनेडियन, कनाडा के इलाके और बहुत ज़्यादा यूरोपियन कंट्रीज़ है, तो वहाँ पर आपको फ़िश नाम की कोई चीज़ नहीं मिलती, वहाँ पर फ़िश की कोई स्पीशी आपको मिलती ही नहीं। But due to this anomalous behaviour of water वहाँ पर आपको एक्वेटिक लाइफ अच्छी खासी मिलेगी। फ़िश नहीं, बाकी भी जितने भी एक्वेटिक यानी पानी के अंदर जानवर होते हैं वो भी नहीं मिलते, बट इस प्रॉपर्टी की वजह से वहाँ पर आपको स्पीशीज़ मिलेंगी। अब समझते हैं कैसे। तो हमने जनरली एक चीज़ समझी थी क्लास 9 में, चार्ल्स लॉ को आपने समझा होगा, जिसमें अगर हम किसी भी मैटर का टेम्परेचर, टेम्परेचर को राइज़ करें तो हमारे पास वॉल्यूम उस चीज़ का बढ़ जाता था। Temperature is directly proportional to volume. अगर हम किसी चीज़ का टेम्परेचर को डिक्रीज़ कर दें तो हमारा वॉल्यूम क्या हो जाता था, डिक्रीज़ हो जाता था। वॉल्यूम, वॉल्यूम हमारा क्या डिक्रीज़ हो जाता था। तो हमने ये पढ़ा था ये चार्ल्स लॉ में, temperature is directly proportional to the volume. Temperature बढ़ाया, अगर टू टाइम्स हमने अगर टेम्परेचर को बढ़ाया तो ट्वाइस हमें इजाफा मिलेगा। अगर हमने ट्वाइस टेम्परेचर बढ़ाया तो हमें ट्वाइस जो है हमारा वॉल्यूम बढ़ेगा। अगर हमने थ्राइस बढ़ाया तो हमें थ्राइस उसमें बढ़ेगा। फोर टाइम्स अगर हमने टेम्परेचर बढ़ाया तो हमें क्या उसी एक इक्वल रेशो के साथ हमें क्या वॉल्यूम हमारा बढ़ेगा। तो वो जो इक्वल रेशो होगा वो रेशो कभी चेंज नहीं होगा, तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है।
तो अब सीन क्या है, तो टेम्परेचर के बढ़ाने से वॉल्यूम बढ़ा, टेम्परेचर के कम करने से हमारा क्या वॉल्यूम कम हुआ। तो अगर वाटर हमारे पास 25 डिग्री सेल्सियस पर है, it is a normal temperature, समझ लो वाटर का इतना वॉल्यूम है, ठीक है ना, वाटर का इतना वॉल्यूम है, ठीक है, ये समझ लो। तो फोर्थ सपोज अगर हमने इसका टेम्परेचर राइज कर दिया, 70 पर कर दिया, 70 डिग्री सेल्सियस, तो इसका वॉल्यूम क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है, बढ़ गया। अगर हम इसको 4 डिग्री सेल्सियस पर ले आएँ तो इसका वॉल्यूम कम हो जाएगा, ठीक है ना। अगर हम 4 से इसको, यानी समझ लो अगर हम 70 डिग्री सेल्सियस, अगर हमने 70 से इसको बढ़ाकर 100 कर दिया, 100 डिग्री सेल्सियस कर दिया, तो इसका क्या 70 से बढ़ जाएगा। 100 डिग्री पर कितना होगा इसका वॉल्यूम, 70 से बड़ा होगा, ठीक है ना, इतना होगा। अगर हमने 4 डिग्री सेल्सियस से और कम कर दिया, 0 डिग्री सेल्सियस पर ले आए, तो 4 डिग्री सेल्सियस पर इसका जो है वॉल्यूम इतना है, बट 0 पर थोड़ा बढ़ जाएगा। तो चार्ल्स लॉ के मुताबिक क्या, यानी चार्ल्स लॉ को छोड़ दो, अगर हमें एक यूजुअल बिहेवियर है, चार्ल्स लॉ को छोड़ दो, वो नई चीज़ है, वो दूसरी खिट्टा है, उसको समझ लो। तुम समझो कि अगर ये एक यूजुअल बिहेवियर है किसी चीज़ का कि अगर टेम्परेचर को कम करें तो उसका वॉल्यूम डिक्रीज़ होगा, तो 4 पर इतना है टेम्परेचर, 4 पर इसका वॉल्यूम समझ लो इतना है, 4 पर तुम्हारे पास इतना वॉल्यूम है, इतना वॉल्यूम है, तो 0 पर आने पर इतना बढ़ क्यों गया? तो हस्ब मामूल तो हमारा 0 पर इससे बहुत कम होना चाहिए था, बट उसका क्या वॉल्यूम बढ़ गया, क्यों बढ़ा ये? तो यही एनामोलस प्रॉपर्टी बिहेवियर है वाटर की, ठीक है ना। तो मतलब ये एनामोलस प्रॉपर्टी है वाटर की, तो 4 से कम हुआ, मतलब समझ लो अगर हमारे पास देखो, अगर हमारा तुम्हारा वो वाटर है 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर, 4 डिग्री ऐसे अगर मैं लिखूँ, अगर उसका टेम्परेचर 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर अगर इतना है वॉल्यूम उसका, तो समझ लो इसका 3 पर बढ़ जाएगा, 3 डिग्री सेंटीग्रेड पर थोड़ा बढ़ेगा, 2 पर थोड़ा बढ़ेगा, 1 पर थोड़ा, 1 पर थोड़ा और बढ़ेगा, और 0 पर मैक्सिममली बढ़ जाएगा। अब ये तो मैं ऐसे ही बना रहा हूँ, 0 पर और बढ़ जाएगा तुम्हारा क्या वॉल्यूम, 0 पर समझ लो मैक्सिमम हो जाए तुम्हारा जो होगा वो जो है हमारे पास 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर, 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर तुम्हारा जो क्या वॉल्यूम होगा वो मिनिमम हो जाएगा, वाटर का मिनी वॉल्यूम जो होगा मिनिमम हो जाएगा, और 0 पर तुम्हारा बढ़ जाएगा। तो इसीलिए तुमने देखा होगा, इसीलिए तुमने देखा होगा जब तुम पानी के अंदर बर्फ़ डालते हो, बर्फ़ का क्यूब डालते हो, तो वो डूबता नहीं है पानी के अंदर, वो पानी के अंदर सिंक नहीं कर जाता, वो क्या करता है, फ्लोट करता है, तैरता रहता है ऊपर, ड्यू टू द डेंसिटी। तो अब 4 डिग्री सेल्सियस पर क्या होगी डेंसिटी, डेंसिटी क्या बढ़ जाएगी, डेंसिटी क्या बढ़ जाएगी, इंक्रीज करेगी, बट 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर डेंसिटी तुम्हारी क्या, तुम्हारी डेंसिटी कम हो जाएगी, डेंसिटी क्या हो जाएगी वाटर की, कम हो जाएगी। तो बर्फ़ की डेंसिटी कम हो जाएगी एज़ कम्पेयर टू वाटर, तो वो जो हो जाएगी सिंक करेगी, ठीक है ना, तो वो सिंक करे, वो सॉरी वो फ्लोट करेगी। तो ये डेंसिटी का चक्कर बड़ा अजीब है, तो इसकी वजह से ही तो काम चल रहा है पूरा। तो अब देखो तुम, अब तुम बुक में समझो आकर, water shows different behaviour, different मतलब कुछ अजीब अलग, below four degree Celsius, four degree Celsius से कम पर वाटर जो है अलग टाइप का बिहेवियर शो करता है। Usually matter contract, usually matter contract at low temperature but due to HydrogenBond below four degree Celsius water expands. तो यूजुअली अगर मैटर देख लें, चार्ल्स लॉ कहता है कि अगर तुम मैटर को देख लो तो वो क्या करेगा, मतलब जनरली मैटर देख लो तो वो क्या करेगा, कॉन्ट्रैक्ट होगा। कॉन्ट्रैक्ट मतलब सुकड़ेगा, कॉन्ट्रैक्ट मतलब सुकड़ना, मतलब उसका वॉल्यूम डिक्रीज होगा, सुकड़ना, वॉल्यूम डिक्रीज होना, इसका कॉन्ट्रैक्ट करना, ठीक है ना। एक्सपेंड फैलना, कॉन्ट्रैक्ट सुकड़ना या यानी कम होना उसका वॉल्यूम। तो बट वाटर में ऐसा नहीं होता, वाटर में फोर डिग्री सेल्सियस से अगर हम कम कर दें टेम्परेचर तो वो जो होता है एक्सपेंड हो जाता है। एक्सपेंड मतलब यानी उसका वॉल्यूम बढ़ जाता है, वॉल्यूम बढ़ जाता है, ठीक है ना। तो वो HydrogenBond की वजह से, तो विच डिक्रीजेज इट्स डेंसिटी, तो जो उसकी डेंसिटी को कम कर देता है, ठीक है ना, डेंसिटी कम हो जाएगी, समझ लो तुम्हारे पास एक्सपेंड हो जाएगा, एक्सपेंड होगा तो डेंसिटी कम हो जाएगी जीरो डिग्री सेल्सियस पर, तो आइस की डेंसिटी कम हो गई तो वो फ्लोट करेगी। तो the low density of water and ice become higher lighter come about to the surface of high density water of liquid. तो जो तुम्हारे पास जो बर्फ़ है वो ऊपर फ्लोट कर रही होती है। It makes the life possible under frozen water. तो फ्रोजन वाटर, फ्रोजन वाटर कहाँ पर होता है, मतलब तुम्हारा बर्फ़ वाला पानी जो होता है वहाँ पर क्या ये पॉसिबल लाइफ होती है। ये मैं तुम्हें समझाता हूँ, समझो। अब वीडियो वैसे ही बहुत बड़ी हो गई है, अब मैं तुम्हें समझाता हूँ ये कैसे क्या खेली है चीज़। अब देखो फॉर सपोज तुम्हारे पास कोई भी एक ठंडा इलाका दे दो तुम यूरोपियन कंट्री में, तो वहाँ पर ज़ीरो से भी कम होता है टेम्परेचर, बट ज़ीरो डिग्री सेल्सियस है वहाँ पर, तो उससे भी कम है समझ लो। तो वहाँ पर देख लो ये वाटर का लेयर है तुम्हारे पास, ठीक है ना, तो नीचे वाटर मौजूद है। तो अब क्या है, ऊपर का टेम्परेचर इसकी ऊपर वाले लेयर को क्या इफेक्ट कर रहा है टेम्परेचर, तो ये क्या हो रहा है, तो ये क्या हो रहा है तुम्हारे पास आइस में कन्वर्ट हो रही है। ये जो लेयर है वाटर की ये आइस में कन्वर्ट हो रही है ड्यू टू द टेम्परेचर. Zero से भी बहुत ज़्यादा कम है टेम्परेचर, टेम्परेचर क्या है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से कम है। तो अब इसकी वजह से ये ऊपर वाली लेयर आइस में कन्वर्ट हो रही है। अब आपको पता है आइस जीरो डिग्री सेल्सियस पर इसकी डेंसिटी क्या, डेंसिटी क्या हो जाती है, कम हो जाती है, तो ये फ्लोट कर रही होती है। अगर इसकी अगर एनामोलस प्रॉपर्टी नहीं होती और जो है आइस यानी सुकड़ जाती, कॉन्ट्रैक्ट कर यानी कॉन्ट्रैक्ट कर जाती, तो ये आइस नीचे चली जाती इसकी सरफेस पर, तो नीचे वाला पानी ऊपर हो जाता। तो अब नीचे वाला पानी जब ऊपर हो जाता तो उसके ऊपर जो टेम्परेचर का इफेक्ट पड़ता वो बर्फ़ बन जाती, यानी ये बर्फ़ इतना बर्फ़ बन गया, इतना बर्फ़ बन गया, तो वो वाली ऊपर जाती तो वो भी आइस बन जाती। तो ऐसे ऐसे करके वो पूरा तालाब का पानी जो है आइस बन जाता। बट ऐसा हमको नहीं देखने को मिलता, क्यों? वाटर की एनामोलस प्रॉपर्टी की वजह से। अब सीन ये होता है, वो जो हमारे पास आइस होती है वो ऊपर क्या जम जाती है, ऊपर फ्लोट कर रही होती है, बट नीचे तुमने देखा होगा पानी होता है। तो इसके अंदर एक्वेटिक जो लाइफ होती है, एनिमल्स होते हैं, उसके एक्वेटिक जो है जानवर होते हैं, वो इजीली सर्वाइव कर सकते हैं इसके अंदर, क्योंकि वो पानी होता है वो जम नहीं पाता, क्यों? ऊपर लेयर आ जाती है।
ऊपर किस चीज़ की आ जाती है लेयर, बर्फ़ के ऊपर ये लेयर बन गई है। तो इस बर्फ़ की लेयर फ्लोट करेगी, नीचे डूबेगी नहीं, तो अब अंदर का टेम्परेचर वो मेंटेन हो गया और वो उनके लिए बहुत ज़्यादा आसानी हो गई। अगर ये एनामोलस प्रॉपर्टी
नहीं होती तो समझ लो ये ऑर्गेनिजम्स यहाँ पर अलाइव नहीं होते, ठीक है। तो I hope आप लोगों को यहाँ तक क्लियर कट कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।